आदरणीय दर्शकवृंद नमस्कार प्रणाम। NTV KOHALPUR के अवधी भाषा के साप्ताहिक कार्यक्रम AWADH AAWAJ में आप लोग के हार्दिक स्वागत है। दर्शकवृंद, अवधी क्षेत्र के सामाजिक सांस्कृतिक विषय वस्तु उठाए वाला ये कार्यक्रम में आज हम लोग अवधी संस्कृति पे बातचीत किया जाए। आज के कार्यक्रम में हम लोग से बातचीत करे करती हम लोग आमंत्रण किया गया है अवधी सांस्कृतिक विकास परिषद दाङ के अध्यक्ष श्री जगतराम यादव जी का। जगतराम जी, आपका कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत है।
धन्यवाद।
तो कैसे बीतत है दिन आजकल आपके?
स्वस्थ सुंदर अच्छा ढंग से निर्वाह होत है।
आप तो पेशा से शिक्षण पेशा में आबद्ध रहा गया रहा, आ, भरखरे आप सेवानिवृत्त भी हुआ गया है। आ, कैसा रहा आपके शिक्षण पेशा का अनुभव?
शिक्षण पेशा के अनुभव के बारे में कहे के बाजी तो बहुत बड़ा एक इतिहास बन जाई, लेकिन सार में अगर कहा जाए तो शिक्षक और शिक्षण पेशा समाज के एक गहना के रूप में हम ओकर लिहे हन।
इतिहास बन जाई, लेकिन ओका जोन है ये खाली याद करे वाला। हम्म।
ऐसे कि कहीं भी जाओ, कोई भी क्षेत्र में जाओ तो अपन पुरान चेला लोग, लड़के लोग मिलत हैं, सम्मान देते हैं, कुछ भी पद में रहें वो लोग, तो वो टाइम में एक ऐसा महसूस होता है कि गर्व, जैसे मतलब फूल के गरगज हो जाओ, वो किस्म के सम्मान बोध होता है। ये नाते से हम शिक्षण पेशा का है एक गहना के रूप में स्वीकार किए हैं और देखे हैं।
जैसे कल के जोन शिक्षण पेशा रहा, जोन शिक्षक लोग, लोग रहे, वो लोग के जोन एक ठो दर्जा रहा, एक ठो जोन है महत्व रहा, वो धीरे धीरे कहाँ कहाँ कुछ घटत नजर आवत है आज के दिन में, का कहा जाए है?
नहीं, शिक्षण पेशा और शिक्षक के मर्यादा के विषय वस्तु के उठान किहे से कल के समाज आ, एक किस्म से मतलब आ, शिक्षा के क्षेत्र में पीछे रहा, तो पीछे होए नाते से भी वो लोग शिक्षक चाहे ठीक करे बेठीक करे, शिक्षक कहें एकदम अपन गुरु ही समझत रहे, आदर्श पुरुष ही समझत रहे।
आदर्श।
लेकिन आज के समाज का होगा कि जनचेतना के विकास होगा, लोग समझ बूझ गए और दुनिया का देख लिहन जान गए, तो ये हिसाब से शिक्षक भी अपने कहाँ परिमार्जन करे जरूरी दिखाएगा। अगर शिक्षक अपने कहाँ सावधान नहीं बनाए पाइस, गुरु के क्लास में नहीं रख पाइस, तो चेला से वो कुछ बहिष्कृत जरूर हो जात है। यह नाते से भी आज के जो अग्रगामी समाज में शिक्षक कहीं न कहीं अपहेलित जो हम लोग देखा जाता है, खुद शिक्षक में भी वो कहीं कमजोरी लुकान रहत है।
ऐसा भी कह सका जाता है कि जैसे कल शिक्षक जौन रहा तो एक मर्यादित आदर्श एक ठो जौन है जगह आदर्श कहा जाता है वही हिसाब के रहा और अनुकरणीय होत रहे। आज के शिक्षक एक ठो जौन है सहजकर्ता के रूप में विकसित दिखात है, का कहा जाए?
ये सही बात है। शिक्षक अपने कहें शिक्षक शिक्षक मान के चले, लेकिन आज के वर्तमान परिवेश में वो खाली बस जो सहजकर्ता की भूमिका होते ओका निर्वाह कर दे, वो स्वयं हर एक चीज़ के गाइडलाइन करे लागी, हर एक चीज़ के हाथ पकड़ पकड़ डोरियावे लागी तो संभव नहीं रहा है, असंभव हो जाते है। ये नाते वो ठाव पे वो संकेत करे कि ये चीज़ ऐसा हो सकत है, या यहाँ गए से ऐसा दुर्घटना, यहाँ गए से इतना सफलता, ये चीज़ के संकेत करे शिक्षक और स्वयं उनका फील्ड में उतारे। तो का होते प्रैक्टिकल भी होते विद्यार्थी के जीवन में और शिक्षक एक किस्म गाइडलाइन के रूप में अपन मर्यादा भी बनाए रखत हैं। ये आज के आवश्यकता हो। और कल के शिक्षक का रहा कि शिक्षक पुराने ढंग के सिद्धांत और पुराने ढंग के एक आदर्श बोके रहे, वो लोगन के आदेश ही आदेश रहा था, ठीक कहें तो मानो, गलत कहें तो मानो, और एक किस्म के यातना वाला जो शिक्षा रहा, सबसे बड़ा कमजोरी पुरान शिक्षा में वो रहा। मनोविज्ञान इतना गलत रहा वो टाइम के कि मारपीट के ठीक ठाव ले आओ के सिद्धांत जो रहा बहुत गलत रहा। कितने विद्यार्थी क्लास छोड़ देते रहे डर के मारे, भय से। उनके दिमाग में होते हुए भी जब वो लाठी देखत रहे गुरु के, डामाडोल हो जाता मानसिकता। ये नाते से पुरान शिक्षा में ये कमजोरी दिखाता है जो उनकी वर्तमान में आज मानव अधिकार के सवाल भी है और एक किस्म से बाल बालिका के जो ये मतलब वातावरण जो होते है वो अनुकूल वातावरण में बाल बालिका के विकास और शिक्षा, इस सब चीज़ की आवश्यकता आज की शिक्षा स्वीकार किया है। ये नाते से एक आज के वर्तमान की शिक्षा का हम सरल और अच्छा देखी थे।
ये हिसाब से जैसे आप लंबा समय तक शिक्षण पेशा में रहेगा, शिक्षा सेवा कियागा, तमाम जौन है विद्यार्थी लोग का शिक्षा दियागा, शिक्षण पेशा रहबे करा, आप समाज सेवा में भी आबद्ध होवागा, समाज सेवा में हुआ जाता है। आ, समाज सेवा कहीं है और शिक्षा कहीं कैसे देखा जाता है, कैसे जोड़ा जाता है?
ये विषय वस्तु के उठान करे बाजी में है <clears throat> हम जो नहीं समाज से यानी ऊपर उठेन वो समाज बहुत पिछड़ा रहा। सब लोग कहते हैं बैकवर्ड सोसाइटी हुई, तो वही हिसाब से हम लोग अपने का सोचते हैं कि जोन अन्य समाज रहे, जोन अपने के यहाँ मतलब एक किस्म से आगे देखत हैं, आगे राहत भी हैं, हम लोगों का भी भावना होता है कि उनके बराबरी में पहुँचा जाए, तभी शिक्षा के व समाज के विकास हुई। तो यही अभियान से हम लोग शिक्षण पेशा में लगते हुए भी समाज सेवा के भावना से अभी प्रेरित हुई के, जैसे संघ संगठन भवा, संस्था भवा, ये सब दर्ता करब ओकरे माध्यम से आगे बढ़ब के एक किसिम के सोच हम लोगन में जागृत भवा। और वह अभियान का लेके हम लोग जैसे दांग देवखर के हक में कहा जाए तो यादव समाज सेवा संघ के नाम से एक संगठन बनावागा, संस्था बनावागा और ओकरे माध्यम से ही समाज का डोरियावागा। ऐसे का होत है कि शिक्षा किताबी ज्ञान न रह जाए, एक व्यवहारिक ज्ञान के रूप में भी आए जाए कह के ऐसे उपलब्धि भवा और ओकरे माध्यम से बहुत से मतलब नया युवा पीढ़ी आगे बढ़े का अवसर पाएगी।
जैसे समाज पहन आवा जाए, ये जोन अवधी समाज है बहुसंख्यक दांग में तो देवखर में देखा गया है एक ठो यादव समाज है, ओकरे बाद थोड़ संख्या में और जोन अवधी समाज के अन्य जात लोग हैं उनके उपस्थिति है। यादव समाज के जोन कल के दिन रहा आज के दिन में का अंतर देखा जाता है विकास के शिक्षा के हिसाब से?
नहीं, शैक्षिक तथ्यांक और शैक्षिक प्रगति का देखा जाए तो बहुत बड़ा मतलब एक नमूना बन गया दांग जिला। तो अवधि क्षेत्र में अवधि यादव समाज व अवधि फाँट कहाँ कहा जाए तो बहुत आगे पहुँच गया। हम लोग बांके जिला देखा जाए, यार ये कपिलवस्तु जिला देखा जाए तो वो लोगन के तथ्यांक, वो लोगन के सामाजिक स्तर और रीति रिवाज व्यवहार जो है अभी पुराने ढांचा के है। लेकिन हम लोगन के यहाँ के घुलमिल वातावरण समाज से हम लोग जो हर समाज से घुलमिल जो हन एक किस्म से दूसरे कल्चर के हम लोग कुछ स्वीकारे हन, ये ढंग से यहाँ के समाज, यहाँ के बिरादरी शैक्षिक फाँट में भी उतने प्रगति किया है और एक किस्म के सांस्कृतिक प्रगति भी किया है। कहे मतलब पुरान चीज़ का छोड़ी दी कहा वाली बात भी नहीं है, पुरानी चीज़ का स्वीकारे भी है और नया कहाँ भी स्वीकार के एक समावेशी समाज के दृष्टिकोण से समाज आगे बढ़ा देखित है। और तथ्यांकगत रूप में लिया जाए तो दांग जिला में देवखर में मधेसी समाज के लड़की लोग शिक्षा के क्षेत्र में आगे आ चुकी हैं। भले ही कोई नौकरी जागीरी सर्विस में वो लोग न छिर पाइन हुए अभी तक, लेकिन फिर भी उदाहरण के रूप में दो चार जने देखा जाता है। तो एक किस्म से भी आ, हम लोग अन्य जिला के तुलना में शिक्षा के मामला में आगे हैं।
जगत राम जी, जैसे आप तो अवधी सांस्कृतिक विकास परिषद के नेतृत्व भी में नेतृत्व में हुआ जाता है। अभी जोन अवध क्षेत्र है नेपाल के वो ठीक है आपके लुम्बिनी प्रदेश के क्षेत्र हुए, जो लुम्बिनी प्रदेश आज है हम लोग के, यह अवध क्षेत्र हुए नेपाल के। तो ये हिसाब से अवधी भाषा संस्कृति के नेतृत्वदायी राजधानी जब दांग होएगा, देवखर होएगा, तो राजधानी के संस्था होए के नाते से ओकर नेतृत्व आप पे बनत है, का कहा जाए?
नहीं, बहुत सही बात है, सही सवाल भी है ये और सही जिज्ञासा भी है। आ, लेकिन क्या करे आवश्यक है कहे से जैसे लुम्बिनी प्रदेश के जो जिला है बारह तेरह ठो जिला, ये जिलन के एक नेटवर्क बनावे पड़ी, जहाँ जहाँ अवधी भाषी लोग हैं।
तराई के जोन भा।
हाँ, जहाँ जहाँ पे माने ये अवध के क्षेत्र माना जाता है या भाषा माना जाता है, ये सब जिलन के मिलाए के एक संयुक्त रूप में प्रदेश स्तरीय एक संस्था अगर गठन कर लिया जाए तो हम लोगन के नेटवर्क भी अच्छा रही और भाषिक रूप में, सांस्कृतिक रूप में एक हैंडलिंग करे और एक प्रगति के लिए भी ये बहुत बड़ा सहयोगी भूमिका खेली। हम ये चिंतन भी करी थे और ये आवश्यक भी है।
हम्म। तो जैसे देखा गया है कि दांग में भी अवधी सांस्कृतिक प्रतिष्ठान है, बांके में भी प्रतिष्ठान है, या अब आगे चला जाओ जाए तो नेपालगंज उधर रूपंदेही या नवलपरासी तक में भी कोनो न कोनो किस्म के भाषा संस्कृति के संघ संस्था हैं। आपके जिम्मेवारी नहीं बनत है कि सबका एक बद्ध कई के एक ठो प्रदेश स्तरीय संस्था बनावा जाए?
एकर पहल हम ऐसे पाँच छः महीना पहले कर चुके हैं। वैसे राजधानी बुटोल रहा और शायद बुटोल रही या यहाँ रही कोई क्लियर नहीं रहा, फिर भी हम कपिलवस्तु से भी, बांके से भी सब जिला के हैं समेट के या पुराने संस्थान का एक नया रूप दे दिया जाए या नया संस्था के रूप में प्रदेश स्तरीय एक संस्था गठन करा जाए करके अभियान अभियान के दौरान संग साथी लोगों से मतलब विचार विमर्श कर चुके हैं और कुछ लोग ये पे बहुत सकारात्मक उत्तर भी दिहिन, लेकिन रहेगा सवाल हम ही के यहाँ अगुवाई करे वो लोग फिर नेतृत्व के भूमिका दिए लागे और कुछ हमारा अपन व्यक्तिगत बाध्यता रहा जो से हम आगे नहीं बढ़ पाए, ऐसे वो काम वहीं पे रुका है।
प्रदेश के जोन राजधानी होएगा दांग, देवघर राजधानी है और एक जोन है अवध क्षेत्र जोन प्रदेश स्तरीय लुम्बिनी के है, ये पाए तो विकास के काम संस्कृति के क्षेत्र में भाषा के क्षेत्र में तो बहुत काम करे के बाकी है। तो एक नेतृत्वदायी भूमिका कोई न निभाई तब तो ये सुसुप्त अवस्था में रह जाई न रही।
एकदम सही बात है, लेकिन का होते कहे से आ, देश राजनीतिक दल के हिसाब से भी नेतृत्व करत है। जौन पार्टी के सरकार है वो पार्टी के पंक्ति के कार्यकर्ता जब वो पे भूमिका पे चलत हैं तो वो पे जल्दी से काम हो जाता है। ये चीज़ की आवश्यकता हम लोगन के खटकत है। हम लोग मान्य लोगों से भी बात रखा जाता है, प्रदेश सांसद लोगों से विचार रखा जाता है, वो लोग पे सहमत होते हैं लेकिन काम नहीं होते। कहे के मतलब वही पक्ष के आदमी आदमी जो हो बहुत जरूरी हो जाते है उठिन। अगर हम लोग कोई पक्षधर हन तो काम तुरंत होगा, अगर पक्षधर नहीं हन, कहीं विचार से अलग हन तो समय लागे लागत।
नहीं, नहीं, विकास के काम भा, अब संस्कृति संरक्षण के काम भा, ये पाए तो सबके सकारात्मक है।
नहीं, विचार तो सबके सही रहा था, विचार सकारात्मक रहते, काम में देरी और जैसे विलम्ब वाली बात है इनमें फर्क पड़ जाता है।
जैसे दांग के क्षेत्र नंबर एक के विकास के बात किया जाए तो हम लोग के संघीय संसद जो है आ, विभिन्न तीन साल में हन देखा गया है कि विभिन्न क्षेत्र में बजट विनियोजन होत है। काहे अवधि पे हन बजट नहीं विनियोजन होते कौन कारण है?
हम कुछ संकेत कर चुके हैं। जैसे एमे का होते कहे से आ, साम प्रदेश सांसद हों या संघीय सांसद लोग हों, ये कोई ना कोई पृष्ठभूमि से उठत हैं। राजनीतिक पृष्ठभूमि भा, जातीय समीकरण व पृष्ठभूमि भा, तो जिस जौने राजनीतिक क्षेत्र से व सामाजिक क्षेत्र से ऊपर उठत है वो पहले ओका देखत है। जैसे अब यहाँ के हम लोगों के संघीय सांसद के नाम लिया जाए या न लिया जाए, लेकिन उनके भूमिका हर समाज में हर सोसाइटी के लिए समानुपातिक होए के चाहिए, ये अपेक्षा हम लोग रखी थे सदा।
होए चाहिए।
और उनसे प्रस्ताव भी रखा जाता है, बात भी रखा जाता है, कहा भी जाता है, भेंट घाट में कहा जाता है, टेलीफोन से कहा जाता है कि यहाँ के भाषिक, यहाँ के सांस्कृतिक विकास के लिए तो हर भूमिका यानी समानुपातिक हो पड़ा। ये हम लोग नहीं कहते कि हम ही खाली दो उनका न दो, लेकिन अब उनके दृष्टिकोण में या उनके मूल्यांकन में कहाँ हम लोग पीछे पड़े थे, हम पहले भी कुछ संकेत किए हैं, शायद इस चीज़ भी वहाँ कुछ काम करत है कि
नहीं नहीं वो चीज जोन संकेत किया गया है ओकरे बावजूद भी हम लोग देखा गया है कि तमाम संस्था का वह सहयोग करे हैं, तो दबाव नहीं पहुंचा या और कुछ समस्या है?
नहीं, दबाव भी न पुगल एक सही बात है। तो एक बात ये भी सही है कि दबाव मूलक हम लोग कार्यक्रम नहीं कर पाए हैं, उनके सामने नहीं गए हैं, डेलीगेशन नहीं गए है, कोई अनुरोध पत्र लेके नहीं पहुँच पाए हैं अभी तक, खाली भेंट घाट में ही प्रस्ताव रखा जाता है। ये तो सही बात है अपने ठाव पे। और ये कुछ इच्छा शक्ति भी होता है, व्यक्ति के जो पद पे रहत है वो व्यक्ति की इच्छा शक्ति होते तो वो डेलीगेशन जाबो तो न जाबो तो सामान्य निवेदन के आधार में भी वह काम हो जाता है। तो हम तो यही जाने थे कि इच्छा शक्ति भी बड़ा चीज़ हुए संबंधित ठाव के आदमी के।
एक बात पहर आओ जाए, जैसे संस्कृति पहन जावा जाए, आ, जोन देखा गया है समाज में हन आ, अपने संस्कृति के अलावा दूसरों जात समुदाय है ओके संस्कृति है, आ, जहाँ बढ़िया चीज़ है तेकर अनुकरण करा आपे कहा गया। आप कहन ऐसा नहीं लागत है कि हमरे संस्था द्वारा हरेक गांव में हन इकाई गठन करके यूनिट गठन करके उन लोगन के हन सांस्कृतिक रूप से मजबूत बनावला एक यूनिट बनावा जाए, इकाई बनावा जाए, प्रत्येक टोली प्रत्येक गांव प्रत्येक टोल में हन ई संभव नहीं है?
संभव के से हर चीज़ होत है, लेकिन <clears throat> हमें आवश्यकता का हो जाता है कि अर्थ बहुत बड़ा भूमिका खेलत है। कोई भी काम करे बाजी में है, जितना हम लोग दृष्टिकोण से देखा जाता है उतने का परिचालन करे बाजी में है अर्थ की आवश्यकता पड़त है। हर जैसे गांव में हर टोल में हम लोग संस्था गठन करा जाए तो वहाँ पे आर्थिक बात पहले आ जाता है। सामान्य एक मीटिंग करो तो चाय पानी की बात उठ जाता है, सामान्य एक ठो फाइल और एक ठो डॉट पेन के बात उठ जाता है। तो एक व्यक्ति हर गांव में हर ठाव में तो लगानी के, के संभव नहीं है कि तो कोई डोनर हो पड़ा, दाता हो पड़ा। ए नाते से एक किसिम के गांव गांव में टोल टोल में संगठन हुआ का मतलब गांव स्तरीय कमिटी गठन करब कुछ कठिन हो जाता है।
नहीं नहीं, काम करब अपने ठाव है, आ, वो लोगन के हन प्रशिक्षण देब और कुछ करब अपने ठाव है, लेकिन सांगठनिक रूप से ना एक ठो जौन है संगठित बनाए के उनका लोगन कहन लियो तोहार जिम्मेवारी है, ये गांव के जिम्मेवार तू हो, यहाँ के जौन सांस्कृतिक कार्यक्रम है ये हर जिम्मेवारी तोहार रही।
आज के नेपाल के ग्रामीण स्तर के सामाजिक स्तर के बातचीत में देखा जाए तो एनजीओ की भूमिका बहुत बड़ा हो चुका है। गांव गांव में एनजीओ पुग्गा, प्रदेश प्रदेश में एनजीओ है। एनजीओ हर आदमी के यहाँ बोलावत है कार्यक्रम में, दैनिक पाँच से छः सौ रुपये भत्ता दे के पठवत है। तो आज के आदमी दिन में अगर मजदूरी करत है तो पाँच से छः सौ ले आवत है। तो वो हर ठाव में हर फील्ड में ये विचार रखत है कि हम दिन भर अगर कुछ काम करी या लगानी करी या समय दे तो हमें कुछ मिले के चाहिए। आशावादी है ये किस्म के समाज के आदमी। ये नाते से अर्थ की भूमिका आ जाता है। सामान्य काम के लिए भी आर्थिक अवस्था आर्थिक चीज़ की जरूरत पड़ जाती है वहाँ पे।
जगत राम जी, आप समाज सेवा के साथ साथ है एक ठो साहित्य क्षेत्र में भी जौन है योगदान पहुंचावा गया है, आप विभिन्न पत्र पत्रिका के संपादक रह चुका गया है। का देखा जाए है अवधी समाज में है, अवधी क्षेत्र में है साहित्य की अवस्था?
नहीं, साहित्य में अवधी क्षेत्र बहुत धनी है, लेकिन ग्रामीण बस्ती में अलिखित रूप में गला गला में कला कला में यहाँ के नारी और पुरुष सब बिल्कुल दीक्षित हैं। रहेगा सवाल जैसे किताब पुस्तक के रूप में लिपिबद्ध रूप में, ये अवस्था में हम लोग कुछ पीछे जरूर हन, एक हृदयंगम करे पड़त है। बाकी हमें लगता है कि विश्वविद्यालय में लोग पढ़े जाते हैं लेकिन थीसिस लिखे वो गांव में आवत हैं और वो मूल चीज़ गांव में पावत हैं। तो ऐसे हम लोग उनके समाज में मूल धरोहर गांव में है। हम लोग धनी हैं संस्कृति के पक्ष में और जैसे साहित्य के क्षेत्र में भी हम लोग धनी हैं, लेकिन ओकर एक संगठित रूप बनाए के कि पुस्तक के रूप में आगे नहीं बढ़ाए पावा जाता है, कुछ कमजोरी है।
जैसे एक ठो बात भी उठत है कि संघ संस्था से ना प्रतिभा लोग का ढूंढ के उनके कृति प्रकाशित करे हो चाहत है, कृति प्रकाशन करें, विभिन्न जोन है साहित्यिक संस्था देखा गया है, वैसा कोनो योजना है आपके?
वर्तमान में तो वैसा में कोई विषय वस्तु नहीं है,
हो चाहत है,
लेकिन सोच है, लक्ष्य है, विचार भी है, ये आवश्यक भी है।
ऐसे जैसे और देखा गया है, अभी तो साहित्यिक संस्था न हुए, वहाँ विभिन्न विधा है, लेकिन विभिन्न जोन है दात दानवीर लोग का आकर्षित कई के कोनो पुरस्कार जोन है साहित्यिक पुरस्कार साहित्यिक कोष संस्था में जमा करे, वही कोष से न जोन है साहित्य में लागे वाले का सहयोग करे, उनके योगदान के कदर करे, ये सब कोनो योजना है?
फिलहाल तो वैसे कोई योजना नहीं है मेरे के, लेकिन सोच है।
ये चिंतन हम बराबर करी थे कि ये चीज़ आवश्यक है समाज के लिए।
अब साहित्य के बात करा जाए, अब हम लोग का तो ये सोचे के पड़ा कि न केवल दांग बल्कि पश्चिम में आ, बांके है, बर्दिया है, पूरब में कपिलवस्तु से लेकर नवलपरासी तक के क्षेत्र है। तो इस समग्र जो है अवधी भाषी क्षेत्र के एक ठो जो है नेतृत्वदायी हिसाब से साहित्य के भाषा के विकास करे के चाहत है, आ, ये पाए कोनो योजना है?
वर्तमान में तो कोई योजना नहीं है। आ, हम लोग बल्कि नेपाल प्रज्ञा प्रतिष्ठान से आ, इस संस्था के माध्यम से एक ठो अलिखित लेकिन मौखिक प्रस्ताव रखा गया रहा और वो लोग एक सहर्ष स्वीकारे रहे कि दांग में आप लोगों के माध्यम से साहित्यिक कार्यक्रम किया जाए, बल्कि गढ़वा में ही किया जाए। और जैसे वहाँ पे आ, आ, साहित्य रहत है, साहित्य फाँट है, ओकरे बाद संस्कृति फाँट है, सब फाँट वाले मतलब प्रमुख लोग एक स्वीकृति दीन रहा हम लोगन के यहाँ कि अगले साल दांग में कार्यक्रम करा जाए कह के, लेकिन कोरोना के चलते, कोविड नाइन्टीन के चलते सारा योजना हम लोगन के फाइल में रहेगा,
आगे नहीं बढ़ पाइस। जैसे संस्कृति के बात करा जाए, ये जो अवधी संस्कृति है तो एक विराट क्षेत्र है, ये पाए काम होत है, कुछ काम भवा है, कुछ काम बाकी है। आप भी अनुसंधान शोध काम में संलग्न रहा गया है, का देखा जाता है क्या अवस्था?
नहीं, साहित्य के लिए, संस्कृति के लिए शोध करब उतने ज़रूरी है, संकलन करब उतने ज़रूरी है। और हम लोगन के, हम तो पहले भी संकेत कर चुके हैं कि विविध विधा जो है हम लोगन के संस्कृति भीतर के सब एकदम लुकान है और लुकान भी है और नया पुस्ता का अडाप्ट नहीं कर पावेला, वो हेराए वाले अवस्था में हो जात है। तो ए ए नाते से ओके शोध करब जरूरी है, ओका संकलन करब, अनुसंधान करब बहुत ज़रूरी है। जैसे बिरहा भवा, हम लोगन के बिरहा लोप उन्मुख अवस्था में है, नया पीढ़ी की फुर्सत नहीं है, वो पे ध्यान दिए के हैं।
वाले अवस्था में
ए नाते से ये सब चीज़ बहुत ज़रूरी दिखात है।
एक ठो दांग में है रिहार धाम है जोन नितांत यहाँ के यदुवंशी सेना संबंध रखत है। ओकरे बारे में यहाँ कहा जाता है कि एक ठो एक रिहार के जोन एक ठो सर्किट होत है, आपके बांके से लेके बर्दिया से लेके दांग तक के बैल अगवरिया के भैने परसू के मामी सौरी के एक ठो वही जहाँ जहाँ गए हैं तहाँ तहाँ ओके पूजा भवल स्थल है। तो ओके एक ठो सर्किट बनाए के विकास करे वाला कोनो सोच बनावा का है, कोनो ठाव में रखे के?
एमे सबसे पहले जैसे प्रदेश सरकार है, प्रदेश सरकार की भूमिका जरूरी है। कुछ बजट आवश्यक है, कुछ लगानी करे सरकार, और सरकार लगानी करे तो क्या दे दिए, हम लोगन का भी एक्टिव होए पड़त है। एक संगठन के रूप में नेतृत्वदायी भूमिका में आगे बढ़ के वो लोगन से कुछ अर्थ संकलन करके और वही ढंग से जैसे कैलाली में है, है यार पूरब नवलपरासी में है, सुना जाता है कि वहाँ पर भी है बरदगोरिया के स्थान, और रिहार धाम देवघर में है, तो बांके में है, तो ये ढंग से एक विस्तृत अध्ययन करके और एक स्मारिका निकालना भी बहुत ज़रूरी दिखात है।
बांके में है, बेलहर है वहाँ पे। और प्रदेश सरकार से ना वैसे संघीय सरकार से ना रिहार के एक ठो बड़वार जोन है धार्मिक पर्यटकीय स्थान के रूप में प्रस्ताव है, एक विकास करे की योजना है। आपके संस्था के तरफ से या व्यक्तिगत रूप से पाए कतरा चिंतित हुआ जाता है, का कहा जी?
नहीं, संस्थागत जैसे पहले हम लोग यादव समाज सेवा संघ जब गठन करागा तो रिहार के यहाँ ही पहला हम लोग स्थान में रखा गया आप लोग संस्था की तरफ से। वहाँ वार्षिक माघ मेला में यहाँ संस्था के तरफ से एक स्वयं सेवक भूमिका के रूप में हम लोग वहाँ पे खटावागा खटागा और निरंतर आज तक कुछ चलत है वो प्रक्रिया। तो चिंतन न हो बातें नहीं होते कि अपने यहाँ के जो यदुवंश से संबंधित ऐतिहासिक क्षेत्र है वो पे हम लोगन के चिंतन तब से अब तक है। और वैसे हम लोगन के अवधी सांस्कृतिक विकास परिषद के तरफ से भी हम लोग जब कार्यक्रम करा जाता है, जैसे राष्ट्रीय स्तर के कोई कार्यक्रम करा जाता है तो भी वो प्रपोजल के भीतर रिहार का हम लोग डाले रहे थे, रखे रहे थे कि रिहार के भी अवलोकन करा जाए, ओकर इतिहास भी जाना जाए। इस सब हम लोगन के विषय में हर हमेशा शामिल रहा था।
ई प्रदेश राजधानी होए के नाते से ना विभिन्न जोन है प्रदेश से संबद्ध माननीय लोग भी कहिन कि अगर अवध संग्रहालय बनावा जाई तो दांगई में बनावा जाई। एक आवश्यकता का है और एक सांदर्भिकता का है, संभव है?
बिल्कुल संभव है। लुम्बिनी प्रदेश कायम होए से पहले एक आवाज़ उठता है कि ये अवध प्रदेश के नामकरण करा जाए। यथार्थ में यहाँ पे अवधी क्षेत्र है, अवधी भाषा भाषी लोग हैं, ये नाते से ये आवाज़ उठा हुआ है, राजनीतिक मुद्दा बना रहा। फिर भी नाम में कोई भी नाम आएगा वो में कोई बात नहीं है, वो भी अच्छा है, लेकिन विकास हो पड़ा। थारू क्षेत्र के विकास, मगर क्षेत्र के विकास, अवधी क्षेत्र के विकास, समग्र में यहाँ जितना भाषा भाषी हैं उन्हें सरकार के लगानी पर्याप्त हो पड़ा, संग्रहालय निर्माण हो पड़ा। काहे से संग्रहालय जब निर्माण होते तो वहाँ पे हम लोगन के कला जोन है आज तक के जो लोप होन जाते वो कला के संग्रह होई, एक पर्यटकीय स्थल बन जाई, वो टूरिज्म के जो विकास हम लोग एक धारणा रख अवधारणा रखे थे ओकर ऊपर टेवा पुगी। और ओकरे बाद में सान्दर्भिकता के जो बात है आदमी अपन अगर मातृभूमि भूल जाए, मातृ दुग्ध भूल जाए तो वो कौन मानव है। ये नाते से अपने राष्ट्र, अपने राष्ट्रीयता, अपने वेशभूषा, भाषा कहें तो हर आदमी प्यार करत है। तो ये ठाव में संग्रहालय न चाहिए कि कोई आवश्यकता नहीं है कह के कोई भी अवधी भाषी या कोई भी संस्कृति प्रेमी ये बात कहें तो नकारी नहीं सकत है। ये नाते से बहुत बड़ा जरूरी है।
मैं नकारी है तो ना है, लेकिन जोन है संघीय जोन है सांसद जी पटक पटक कहिन कि आप लोग एक बित्ता जगह उपलब्ध कराओ तो हम सहयोग करब, वो अवस्था नहीं बनत दिखाते, कारण का है?
जमीन काहे न मिली? गांव पालिका जमीन दी, तमाम ऐलानी जमीन है, वो लोग सहयोग करे के तैयार हुए तो जमीन हम लोग कहीं से भी देवे। गांव पालिका से अनुरोध करा जाए, गांव पालिका के पास तमाम तथ्यांक संकलन हो चुका है, तमाम ऐलानी जमीन है, वो दुई कट्ठा तीन कट्ठा जमीन नहीं दे सकत है, कहीं भी दे सकत है। वो लोग आर्थिक सहयोग दे तैयार हुए, कहाँ जमीन देते हो कह के कहें, हम लोग आज के आज जमीन दे सकित है गाँव पालिका मार्फत, स्थानीय सरकार मार्फत। राजपुर भवा, गढ़वा भवा, कहीं नदी पारी जो कहा जाता है लमही नगर पालिका, राप्ती के तरफ कहीं पर भी हम लोग राप्ती उपत्यका में ये संभव है, हम लोग जमीन कहीं से कहीं से देवे।
राप्ती उपत्यका, अंतिम जिज्ञासा कि आप एक आ, पत्र पत्रिका के संपादक के रूप में भी काम किया गया है, आप कहन का ऐसा नहीं लागत है कि आज के बदलत परिस्थिति में है अवधी भाषा के ई पत्रिका शुरू कर सका जाता है इलेक्ट्रॉनिक पत्रिका?
नहीं बुझन बात का हम ये तो बहुत महत्वपूर्ण है। मीडिया ही आदमी के आगे बढ़ावत है आज के ज़माना में। तो ई पत्रिका अगर हम लोग खड़ा कर लिया जाए तो जैसे अति व्यस्त जेके जीवन लाइफ है वो भी ओकरे माध्यम से सहयोगी भूमिका खेली हैं, उनका भी ये चीज़ मिली, ये खुराक मिली यहाँ के, और वह अपने पास उनके पास जो क्षमता रही, जो कला रही, जो धरोहर रही, ओकरे माध्यम से वो उपलब्ध करे हैं, संगठित हुई सब विचार और वो भावना सबके में प्रसारित हुई। ये तो बहुत आवश्यकता है समय के हिसाब से आज के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद है आपके हन NTV KOHALPUR के AWADH AAWAJ कार्यक्रम में हन हमें कुछ जो है पूछे के बिसरा या आपका कुछ कहे महसूस भवा चीज है तो कह सका जाता है।
<clears throat> आप लोगन के माध्यम से हम क्या कहना चाहते थे कि हर एक सोसाइटी के विकास के लिए सरकार एक गार्जियन की भूमिका और ईमानदारी भूमिका निर्वाह करे। कोई के यहाँ मतलब नज़दीक रखे, कोई के यहाँ दूर रखे, ये दृष्टिकोण सरकार के दृष्टिकोण ना होना चाहिए। चाहे सांसद हों, चाहे प्रदेश सांसद हों, चाहे संघीय सांसद हों, चाहे स्वयं सरकार होए, गाँव पालिका स्तर से लेके तीनों तह के हम अनुरोध करना चाहते थे कि हर समाज, हर सोसाइटी के विकास में, सांस्कृतिक विकास में, भाषिक उन्नति में, साहित्यिक विकास के लिए ओकर भूमिका सराहनीय भूमिका होए के चाही और ईमानदार भूमिका होए के चाही। धन्यवाद है आप लोगन के यहाँ।
धन्यवाद श्रद्धेय जगतराम यादव जी। आदरणीय दर्शकवृंद, आज हम लोग बातचीत किया अवधी सांस्कृतिक विकास परिषद दाङ के अध्यक्ष तथा शिक्षा प्रेमी सेवानिवृत्त शिक्षक समाजसेवी जगतराम यादव जी से। हम लोग आज कार्यक्रम के अंत की ओर आए पहुंचा गया है। आज के कार्यक्रम में सहयोग करे वाले NTV KOHALPUR के प्राविधिक साथी लोग के साथ हम भगवान यादव भी विदा हुए अनुमति चाहिए है। नमस्कार, प्रणाम।